नमस्कार न्यूज पियार देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ आभा इसकूलों में पर रहे बच्चों के लिए बरी ख़बर निकल कर सामने आई थे इसकूलों का जो समय था अब उसमें बदलाव किया गया है पहले जो इसकूलों का समय था वो आट पचास से साहे चार बजे तक था लेकिन आप उसमें बदलाव किया गया है सिक्चक इस चीज का बरी बेसबरी से इंतजार कर रहे थे अब सिक्चाविभाग निकलेटर जारी किया है उसमें ये दिया गया है कि स्कूलों का समय जो है अब बदलाव किया गया है अब जो स्कूलों का समय है वो साहे 9 बजे से 4 बजे तक है अब सक के लिए भी बड़ी ख़बर सामने आईए ट्रांसफर पोस्टिंग को लेकर अब ट्रांसफर की प्रकिरिया जो है फिर से शुरू होगी सिक्छाविभाग एक बार फिर से ट्रांसफर के आविदन लेगा ये आविदन प्रकिरिया 1 दिसंबर से 15 दिसंबर तक चलेगी और ये ओनलाइन मोड में लिया जाएगा आईए जानते हैं पुरी खबर विस्तार से सिक्छाविभाग ने अपने आदेश में कहा है कि पुराने आविदन को रिजक्ट किया जाता है जिन सिक्छकों ने अपना आविदन सम्मिट किया है उनका आविदन रद माना जाएगा एक लाख बीस हजार से अधिक सिक्छकों ने आविदन दे रखा था नए प्रावधान के तहट आविदन लिया जाएगा वहीं सरकार ने सरकारी स्कूलों के टाइंग में भी बदलाव किया है स्कूल अब सारे नौ से चार बजे तक चलेगा यानि स्कूल अब पुराने समय में चलाए जाएंगे विभागी आदियस के तहट एक दिसंबर दोयाज चौबीस से राज के सभी प्रात्मिक मद्ध माध्यमिक उच्च माध्यमिक संस्कृतिक विद्याले मदर्शा विद्याले सहित मौडल टाइम टेबल निम रूप से निर्धारित क्या गया है प्रात्मिक मद्ध माध्यमिक उच्च माध्यमिक विद्यालों की नई समय सारनी के तहत सुभा साय नौ बजे विद्याले